Cinema show में आज बात Shahrukh Khan के AskSRK session की, जिसमें उन्होंने बहुत सारे मजेदार जवाब दिए। बताएंगे कि Akshay Kumar के OMG 2 की रिलीज पोस्टपोन हो गई है और Mission: Impossible 7 ने पहले दिन इंडिया में कितनी कमाई की। तो चलिए डालते हैं फटाफट नजर आज की बड़ी खबरों पर। Tom Cruise की film Mission: Impossible Dead Reckoning Part 1 ने पहले दिन इंडिया में बम्पर कमाई कर डाली है। मूवी ने फर्स्ट डे 12.5 करोड़ रुपए की कमाई की है। इसका रिव्यू आप और हमारे चैनल पर देख सकते हैं। Christopher Nolan की फिल्म Oppenheimer को लेकर दर्शकों में काफी उत्साह है, तभी तो फिल्म की इंडिया में भयंकर एडवांस बुकिंग हो चुकी है। रिलीज के पहले दिन यानी 21 जुलाई के लिए इसके बयालीस हजार टिकट्स बिक चुके हैं। पहले वीकेंड के लिए अब तक Oppenheimer की 1 लाख से ज्यादा टिकटें बिक चुकी हैं। ये आंकड़े अभी और भी बढ़ सकते हैं। Vijay Verma और श्वेता त्रिपाठी की सीरीज KaalKoot का टीजर आ गया है, जिसमें Vijay Verma एक पुलिस वाले बने हैं। सुमित सक्सेना के डायरेक्शन में बनी सीरीज को 27 जुलाई से जियो सिनेमा पर देख सकेंगे। Raghuveer Yadav की film minus thirty one Nagpur files का ट्रेलर आ गया। प्रतीक मोइत्रो के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म एक मर्डर मिस्ट्री है। फिल्म कोरोना टाइम और लॉकडाउन के बीच हुए मर्डर की कहानी दिखाएगी। मूवी 21 जुलाई को थिएटर्स में रिलीज होगी। Akshay Kumar की फिल्म OMG 2 मुश्किलों में घिरी दिख रही है। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक CBFC ने OMG 2 पर आपत्ति जताई है। इसे रिवीजन कमेटी के पास भेजने को कहा है। आदि पुरुष के वक्त CBFC की बहुत छीछालेदर हुई थी, इसलिए अब बोर्ड किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहता। कमेटी से अप्रूवल मिलने के बाद ही अब फिल्म को रिलीज के लिए हरी झंडी मिलेगी। Bawal के सेट पर Varun Dhwan ने Jahanvi Kapoor से एक महीने बात नहीं की, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि Jahanvi Kapoor से वो फ्रेंडली हो जाएं। इससे उनके किरदार पर असर पड़ता। हालांकि बाद में जब जाह्नवी ने वरुण से पूछा कि वो उनसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं, तो वरुण ने उन्हें सारी चीजें एक्सप्लेन कर दी। शिवराज कुमार की फिल्म घोस्ट का फर्स्ट लुक रिलीज हो गया है। लोग इसके कलर पैलेट, बैकग्राउंड म्यूजिक को देखकर इसको KGF से कंपेयर कर रहे हैं। MG Srinivas के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म की रिलीज डेट जल्द अनाउंस की जाएगी। Bigg Boss ott 2 में वाइल्ड कार्ड एंट्रीज हुई हैं। Actor and social media star Aashika Bhatia और यूट्यूबर एलविश यादव बतौर कंटेस्टेंट घर के अंदर गए हैं। Nayanthara के पति और फिल्म मेकर विघ्नेश शिवन ने अपने एक पोस्ट में हिंट दिया कि Jawan में Shahrukh और Nayanthara के बीच रोमांस होने वाला है। Shahrukh के एक ट्वीट का रिप्लाई करते हुए विघ्नेश ने Jawan के बारे में बात की है। रिपोर्ट्स है कि Akshay Kumar ने OMG 2 के लिए अपनी फीस कम कर दी है। पहले अक्षय एक फिल्म के लिए 50 से 100 करोड़ रुपए की फीस लेते थे, लेकिन लगातार फ्लॉप देने के बाद अक्षय ने अपनी फीस कम की है। DNA की रिपोर्ट के मुताबिक OMG 2 के लिए उन्होंने सिर्फ 35 करोड़ रुपए की फीस ली है। Shahrukh Khan ने 13 जुलाई की सुबह AskSRK session किया, जिसमें कई सवालों के मजेदार जवाब दिए। Jawan को लेकर बात की, ये भी बताया कि Jawan की शूटिंग शुरू करने से पहले इसकी तैयारी करने के लिए किन-किन स्टार्स की फिल्में देखी। इसी सेशन में Shahrukh ने एक फैन से Jawan के नए पोस्टर रिलीज करने का वादा किया और उस वादे को 41 मिनट में ही निभा डाला। दरअसल तुषार नाम के एक शख्स ने लिखा, इस बार पोस्टर क्यों नहीं रिलीज किया? इस पर Shahrukh ने जवाब दिया, अभी करता हूँ, AskSRK करने के बाद। फिर क्या, जैसे ही AskSRK खत्म हुआ, Shahrukh ने Jawan का नया पोस्टर शेयर कर दिया।
Samantha प्रभु और Varun Dhwan राज एंड डीके की सीरीज Citadel में दिखाई देने वाले हैं। Samantha ने Citadel की शूटिंग खत्म कर ली है। उन्होंने पोस्ट करके Citadel की शूटिंग खत्म करने की अनाउंसमेंट की। Shahrukh के Jawan में Kiara Advani का स्पेशल कैमियो होगा, जिसकी शूटिंग यशराज स्टूडियो में की जा रही है। बॉक्स ऑफिस वर्ल्ड वाइड की रिपोर्ट के मुताबिक Kiara Advani चार दिनों तक इस स्पेशल कैमियो को शूट करेंगी। कियारा Jawan के एक गाने में Shahrukh Khan के साथ दिखाई देंगी। सलमान ने Shahrukh Khan के Jawan के प्रीव्यू वीडियो की तारीफ की थी, अब Shahrukh ने उसका जवाब दिया है। सलमान के पोस्ट को रीट्वीट करते हुए Shahrukh ने कहा, पहले भाई इसीलिए आपको ही दिखाया था, आपकी शुभकामनाओं के लिए और सबसे पहले टिकट्स बुक करने के लिए शुक्रिया। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। जाते जाते सलमान की फिल्म मैंने प्यार किया से एक ट्रिविया सुनते जाइए। इस फिल्म में भाग्यश्री सबसे ज्यादा फीस पाने वाली एक्टर थी। उन्हें Salman Khan से भी ज्यादा फीस मिली थी। फिल्म की एक्ट्रेस परवीन ने बताया कि भाग्यश्री को इस फिल्म के लिए उस वक्त करीब डेढ़ लाख रुपए मिले थे और Salman Khan को उनके रोल के लिए इकतीस हजार रुपए की फीस मिली थी। वैसे इस फिल्म से बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं। आपकी याद क्या है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आज के लिए दीजिए इजाज़त, मिलेंगे अगले एपिसोड में। शुक्रिया।